नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों इंडिया के अलावा दूसरी ऐसी टीम जिसके सेमीफाइनल में पहुंचने से मैं खुश हूं वो है अफगानिस्तान की टीम। और सिर्फ मैं ही नहीं, काफी सारे इंडियंस ऐसे होंगे जो अफगानिस्तान के सेमीफाइनल में पहुंचने से खुश हैं। अब दोस्तों इस सेमीफाइनल की खास बात है, खास बात यह है कि जो दोनों टीमें हैं अफगानिस्तान और अफ्रीका, इनको एक दूसरे से अच्छी टीम सेमीफाइनल के लिए मिल ही नहीं सकती थी, क्योंकि अफ्रीका जो है सेमीफाइनल में आकर हार जाती है, हमेशा हारती आई है, चौकस कहलाती है, इसीलिए तो अफगानिस्तान के पास में अच्छा मौका है कि ऐसी टीम जो, जो प्रेशर हैंडल नहीं कर पाती वो उनके सामने है। और अफ्रीका के लिए ये अच्छा है कि एक छोटी टीम उनके सामने आई है सेमीफाइनल में, जहां वो फाइनली फाइनली पहला सेमीफाइनल विन करके फाइनल खेल सकते हैं। तो कुल मिलाकर दोनों के लिए इससे बेहतर टीम नहीं हो सकती थी। अभी हम बात करते हैं कि इन दोनों टीमों में ऐसे कौन-कौन से प्लेयर हैं जो प्रेशर को हैंडल कर पाएंगे, क्योंकि पिछले ही मैच की बात करें तो जो अफगानिस्तान की टीम है वो प्रेशर हैंडल कर ही नहीं पाई थी, सिर्फ 115 रन बना पाई थी। तो यहां हमें देखना होगा कि ऐसे कौन-कौन से प्लेयर हैं जो बड़े मैच में आपको स्कोर करके दे सकते हैं, क्योंकि बड़े मैच के प्लेयर हमें चाहिए इस मैच में जो आपको ग्रैंड लीग, स्मॉल लीग दोनों विन करा सके। तो वीडियो को ध्यान से देखना, कौन-कौन से प्लेयर जरूरी है, सबके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। और जिन लोगों ने अभी तक हमें Telegram पर ज्वाइन नहीं किया है दोस्तों, Telegram पर ज्वाइन कर लो। टॉस के बाद के जो अपडेट्स हैं वो आपको Telegram पर मिलेंगे, साथ में कुछ ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशंस आपको प्रोवाइड कराएंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि आने वाली जितनी भी वीडियोस है सबके नोटिफिकेशन आप तक टाइम से पहुंच सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। लाइक के साथ में वीडियो का आगाज करिएगा। सबसे पहले बात करते हैं वेन्यू के बारे में। मैच होगा ब्रायन लारा स्टेडियम तारोबा त्रिनिदाद में, और यहाँ का जो ग्राउंड है ये आपको सामने की जो बाउंड्रीज है ये 60 मीटर की बाउंड्री है और ये जो बाउंड्री है 70 मीटर की बाउंड्री है। मतलब एक जो एंड हैगा वो छोटा रहेगा और एक एंड जो है वो काफी बड़ा आपको देखने मिलेगा। मतलब ज्यादातर जो स्पिन गेंदबाजी होगी वो इस एंड से होते हुए आपको नजर आएगी, ये आपको यहां पर देखने मिल जाएगा। तो ऐसा जो ग्राउंड है जहां पे आपको बड़ा बाउंड्रीज मिल जाती हैं, नॉर्मली आपको वहां पे स्पिनर्स के विकेट देखने मिल जाते हैं। अभी यहां पर अगर हम बात करें जो आठ मैचेस हो चुके हैं, जिनमें से चार बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने और चार बार सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। अगर लो स्कोरिंग मैच होगा तो वो जीतेगी कौन? अफगानिस्तान। अगर अफगानिस्तान पहले बैटिंग कर रही है तो अफगानिस्तान मैच को विन कर जाएगी, अगर उसने गलती से भी 130 140 बना दिया तो। और अगर अफ्रीका जीतना चाहती है तो उसे अफगानिस्तान को 100 रन के आसपास रोकना पड़ेगा, 100 के आसपास नहीं रोक पाई तो फिर अफगानिस्तान को हराना मुश्किल हो जाएगा। अब यहां पर अगर हम स्कोर की बात करें तो ज्यादातर जो मैचेस है वो छोटी टीम्स के थे, इसलिए स्कोर भी आपको छोटे-छोटे नजर आएंगे। जैसे कि युगांडा ने 40 किया था, जैसे कि पीएनजी ने 78 किया था, पीएनजी ने 95 बनाया था। तो ये जो स्कोर है ना दोस्तों, ये देखने लायक नहीं है, क्योंकि इसलिए नहीं है क्योंकि छोटी टीम है, एक बड़ी टीम है। अब यहाँ पे पर मैं आपको इतना बता सकता हूं कि आपको ये ध्यान रखना है कि इस मैदान के ऊपर फास्ट बॉलर्स ने अभी तक बहुत अच्छा किया है और एक जो टीम है अफ्रीका और अफगानिस्तान में जो पूरी डिपेंड करती है स्पिनर्स के ऊपर, वो है अफगानिस्तान की टीम।
तो फास्ट बॉलर्स का रोल ज्यादा बेहतर है, मतलब अफ्रीका को फायदा होगा। और ज्यादातर मैचेस में आपको लगभग लगभग एक विकेट जो है वो पावर प्ले में देखने मिल जाएगा। यहां की मैं बात नहीं कर रहा हूं, यहां चार चार विकेट आप देख रहे हो, लेकिन ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि एक टीम कमजोर थी, जैसे कि युगांडा ने तीन, यहाँ पे पीएनजी थी न्यूजीलैंड के सामने, यहाँ पे पीएनजी थी अफगानिस्तान के सामने, इसलिए दो दो तीन तीन विकेट आप देख रहे हैं। बाकी इस वाले मैच की अगर मैं बात करूं तो एक सौ उनचास बनाया था वेस्ट इंडीज ने, न्यूजीलैंड चेस नहीं कर पाया था और इस मैच के अंदर भी पावर प्ले में चार विकेट चले गए थे और पूरा स्कोर किया था शेरफेन रदरफोर्ड ने। फास्ट बॉलर्स को मिले थे यहाँ पे तेरह विकेट, स्पिनर्स को मिले थे पांच विकेट। तो ज्यादातर जो विकेट्स हैं वो फास्ट बॉलर्स के खाते में आप देख सकते हो। स्पिनर्स के खाते में वो विकेट आएंगे जो बल्लेबाज स्पिन को बेहतर नहीं खेल पाते हैं, या फिर अगर अफगानिस्तान पहली इनिंग में 140 150 बना देती है तो फिर आप स्पिनर्स के खाते में सेकंड इनिंग में विकेट देख पाओगे। इस चीज को नोट कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है पैटर्न तैयार करने में। जब आप पैटर्न बनाते हो ना कि कितने स्पिनर रखना है, कितने फास्ट बॉलर रखना है, ये आपको यहां से क्लियर होता है। अब दोनों टीम्स के अगर हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो ये पॉजिटिव साइन है अफ्रीका के लिए कि उसने दो मैच खेले और दोनों जीते हैं। लास्ट टाइम जब ये दोनों टीमें आमने सामने हुई थी 2016 की बात है, उसमें अफ्रीका ने 209 बनाया था और अफगानिस्तान ने 172 कर लिया था। डिकॉक का 45 था और बाकी जो खिलाड़ी अब टीम में है नहीं, और उससे पहले तो 2010 में खेले थे, तो इसको देखने का फायदा है नहीं क्योंकि एक भी खिलाड़ी अब इस टीम में नहीं है। सीधे आते हैं और बात करते हैं प्लेइंग 11 के बारे में। प्लेइंग 11 में रिजा हेनरिक्स स्ट्रगल कर रहे हैं, Quinton de Kock, Markram, Klaasen, Miller, इन चारों पर पूरी टीम बल्लेबाजी पर टिकी रहेगी। यही चार बल्लेबाज ऐसे हैं जो मैच को पलट देंगे। और गेंदबाजी की बात करें तो इस टूर्नामेंट की सबसे बेहतर गेंदबाजी अगर किसी के पास है तो वो अफ्रीका के पास है। ये बात मैंने टूर्नामेंट स्टार्ट होने से पहले भी कही थी और शायद मैंने आपको एक रील में भी शेयर किया था कि अफ्रीका प्रबल दावेदार है इस वर्ल्ड कप को जीतने के लिए। हालांकि उसने सारे मैच ऐसे जीते हैं बिल्कुल रो रो के, लेकिन फिर भी सबसे प्रबल दावेदार अगर कोई टीम है तो वो अफ्रीका की टीम है। अब यहां पर देखो, मार्को यानसेन पावर प्ले में पहला ओवर आएगा, दूसरा ओवर आपको मिल जाएगा रबाडा का, फिर तीसरा ओवर मार्को यानसेन का आएगा, चौथा ओवर रबाडा का आएगा, फिर आपको एक ओवर मिल जाएगा केशव महाराज का, एक ओवर आपको मिल जाएगा नोरकिया का, फिर बीच में ओवर शुरू होंगे तबरेज शम्सी के। लेकिन पॉसिबल ये है कि इस मैच के लिए आपको ओटनिल बार्टमैन ओटनिल बार्टमैन खेलते हुए नजर आ जाएंगे, क्योंकि जो सामने टीम है वो स्पिन को ठीक खेल लेगी लेकिन फास्ट बॉलर्स के सामने स्ट्रगल कर सकती है। अब यहाँ पे अभी दोस्तों वही बात जो मैंने आपको बताया, डेथ ओवर में आपको नॉर्किया और रबाडा स्पेशली देखने मिलेंगे, इन्हीं के चार ओवर आपको डेथ में देखने मिल जाएंगे। अगर बार्टमैन आते हैं तो उनका एक ओवर डेथ के लिए ऐड हो जाएगा। इस मैदान पे साउथ अफ्रीका अपना पहला मैच खेलेगी। अब यहां से अगर देखें, रिजा हेनरिक्स लगातार स्ट्रगल करते आए हैं, ध्यान रखिएगा।
25 इनिंग 860 रन, बैटिंग एवरेज 34 का, 8 बार 50 से ऊपर का स्कोर है। ये खिलाड़ी अच्छा है और मैं आपको बता दूं कि जब जब टीम स्ट्रगल करती रही है तब तब इस खिलाड़ी ने स्कोर किया है। चूंकि अभी ये खुद स्ट्रगल कर रहा है तो इसीलिए मैं इनको स्मॉल लीग में छोड़ रहा हूं, नहीं तो दोस्तों ये खिलाड़ी बहुत बढ़िया है और स्पेशली अगर सेकेंड इनिंग की बात करूं तो इनके बैट से आपको अच्छा स्कोर देखने मिल जाता है। हर दूसरी पारी में 50 है, जबकि ये सारे मैचेस फ्लॉप होने के बाद भी आप ये रिकॉर्ड देख सकते हो कि 5 बार 50 सेकंड इनिंग में बनाया है। तो अगर टीम सेकंड बैटिंग कर रही है रिस्क लेना पड़ेगा, क्योंकि अधिकतर लोगों इनको टीम में नहीं पिक कर रहे हैं। इनका सिलेक्शन होगा मुश्किल से 30% के आसपास, 25% के आसपास, और सीधा आपको बनाना है कैप्टन जब टीम सेकंड बैटिंग कर रही हो, ये ध्यान रखिएगा, वाइस कैप्टन बना दीजिएगा। अब चलते हैं नंबर 2, Quinton de Kock. Quinton de Kock ने यहां पैंसठ किया, यहां चौहत्तर किया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जब ये पहले बैटिंग करने आते हैं तब इनका रिकॉर्ड अलग लेवल का होता है। बैटिंग एवरेज अगर आप देखोगे इनका 28 का है, 5 50 और 100 कर चुके हैं। एक भी कमजोरी आपको देखने नहीं मिलेगी, इस खिलाड़ी को आप टीम में पिक कर सकते हो। इसके बाद एडन मार्कराम। एडन मार्कराम की अगर हम बात करेंगे तो 24 इनिंग में 30 का बैटिंग एवरेज, पहले बैटिंग करते हुए 2.50 है। मार्कराम से 50 की उम्मीद करना थोड़ा सा नाइंसाफी है, इनसे आप बहुत बड़े स्कोर की उम्मीद नहीं करते हैं ज्यादातर मैचेस में। बस इतना है कि आप इनसे ड्रीम टीम में एंट्री की उम्मीद कर सकते हो। क्यों? एक तो कैचिंग पोजीशन पे फील्डिंग, दूसरा कि 1 से 2 ओवर की गेंदबाजी, तीसरा ये कि 20 से 25 रन। इसीलिए आप इनसे ड्रीम टीम में एंट्री की उम्मीद कर लेते हो। लेग स्पिन इनको बहुत दिक्कत देती है, अगर आपके पास में कोई बेहतर ऑप्शन है तो आप बकायदा इनको छोड़ के चल सकते हो। लेग स्पिन के सामने इनका बैटिंग एवरेज महज 12 का है। राशिद खान नहीं टिकने देंगे अगर थोड़ा सा भी टर्न हुआ तो। फिर इसके बाद नंबर 4 पे है ट्रस्टिन स्टब्स। ये खिलाड़ी स्पिन को बहुत अच्छा खेलता है और इस टीम के सामने ऐसा ही खिलाड़ी चाहिए जो स्पिन को बेहतर खेल सके। तो ट्रस्टिन स्टब्स जो है बेहतर ऑप्शन होंगे। 25 का बैटिंग एवरेज है इनका, एक 50 किया है और ऑफ स्पिन के सामने इनका बैटिंग एवरेज आपको 14 का देखने मिलता है। लेग स्पिन के सामने एक बार आउट हो गए हैं और एक जो 50 किया है वो सेकंड इनिंग में इन्होंने बनाया है। इसके बाद अगला नाम है क्लासेन का। क्लासेन को तो खैर मैं छोड़ना नहीं चाहूंगा और आप देखेंगे स्कोर का तो एक बार 46, एक बार 36 और एक बार 22 का स्कोर किया है। 50 सिर्फ एक बार आया, वो भी सेकंड बैटिंग करते हुए। लेफ्ट आर्म मीडियम ने इनको आउट किया है कई बार, मतलब 3 बार आउट हो चुके हैं 30 गेंदों में। और यहाँ पे फजल हक फारूकी हैं, चूंकि फजल हक फारूकी नई गेंद के साथ में गेंदबाजी करते हैं और फिर मिलते हैं सीधे डेथ ओवर में, तो इनका आमना सामना अगर कहीं होगा तो वो डेथ ओवर में हो जाएगा। चूंकि हेनरिक क्लासेन मेरे लिए इंपॉर्टेंट पिक है तो मैं इनको नहीं छोड़ूंगा। इसके बाद अगला जो नाम है वो है डेविड मिलर का। डेविड मिलर की बात करेंगे दोस्तों, एक चीज नोट कर लेना, जब पूरी टीम नहीं चलेगी ना तब डेविड मिलर चलेंगे। ये बहुत आप अधिकतर मैचेस में गौर करके देख लेंगे, जब पूरी टीम फेल होगी तब डेविड मिलर का स्कोर आएगा। डेविड मिलर इस टीम के सामने पहले 19 रन बना चुके हैं, 22 से लेकर 24 की बात करेंगे तो 39 का बैटिंग एवरेज है।
ज्यादातर जो बड़े स्कोर हैं वो सेकंड इनिंग के हैं, ज्यादातर क्या पूरे बड़े स्कोर सेकंड इनिंग के हैं, जिसमें तीन पचास और एक बार सौ शामिल है। पहले बैटिंग करते हुए 29 का बैटिंग एवरेज है। अलग अलग गेंदबाजों ने हर मैच में आउट किया है, कमजोरी कुछ भी नहीं है। इस खिलाड़ी को आपको टीम में रखना पड़ेगा और ये स्पिन को ठीक खेल लेते हैं। इसके बाद मार्को येंसन है, पिछले मैच में एक विकेट निकाला, सात इनिंग में 62 रन और बैटिंग एवरेज इनका 12 का है। आ, बैटिंग की तो दोस्तों बार बार उम्मीद हम नहीं करेंगे, मेन जो हमारी चीज़ है वो है इनकी गेंदबाजी। 11 इनिंग 9 विकेट, पहले गेंदबाजी कराओगे तो 9 विकेट है, तो ज़्यादातर जो विकेट है वो सब पहली इनिंग के है। और अभी तक ये इतना बेहतर नहीं कर पाए क्योंकि जितने भी ग्राउंड्स हमने देखे वहाँ पे उतना बड़ा स्विंग नहीं देखने मिला है। क्योंकि जहाँ इंडिया खेली थी वहाँ की बात अलग थी, यहाँ पिचेस जो हैं वो थोड़ा सा रुक कर आ रही हैं, वेरिएशन वाले गेंदबाजों को ज़्यादा फायदा मिला है, इसी वजह से ये उतना अच्छा नहीं कर पाए क्योंकि ये ज़्यादातर डिपेंड करते हैं स्विंग के ऊपर। और राइट आर्म मीडियम के सामने इनका बैटिंग एवरेज चार है। गुलबदीन नईब, नवीन उल हक और ओमरज़ई चार इस तरह के गेंदबाज इस टीम में मौजूद हैं। अब आते हैं दोस्तों शमसी पे। तबरेज़ शमसी पिछले मैच में विकेट आए, 2022 से 2024 में इनके पास में 29 विकेट है, ज़्यादातर विकेट है सेकंड इनिंग के अंदर, 10 इनिंग में 21 विकेट निकाले हैं। चूंकि इस मैच में शायद इनको बाहर करके बार्टमैन को अंदर लिया जा सकता है, तो ये आपको चेंज देखने मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों केशव महाराज आपको देखने मिलते हैं जो कि विकेट लेस नहीं जाते हैं। मतलब अगर आपको अपने 25 पॉइंट सेव करने हैं, आपके पास में आपने 10 प्लेयर रख लिए, अब आपको लग रहा है कि यार 11वां प्लेयर किसको रखूं, तो आप अपने 25 पॉइंट को यहाँ पे सेव कर सकते हो। 24 इनिंग में 24 विकेट इनके पास है। दोस्तों जो अगला नाम आपको मिलता है वो है एनरिक नॉर्किया का। एनरिक नॉर्किया 23 इनिंग में 31 विकेट है, पहली इनिंग में इन्होंने 14 इनिंग में 19 विकेट निकाले हैं। इस मैच के अंदर आप नॉर्किया के कम से कम दो विकेट एक्सपेक्ट करके चल सकते हो, मतलब नॉर्किया के दो विकेट ऑलमोस्ट आपको देखने मिल जाएंगे। और अगर पहले गेंदबाजी कर रहे हैं तो और ज्यादा चांसेस होंगे। रवाडा की बात करेंगे तो दोस्तों 23 इनिंग 19 विकेट है, पहले गेंदबाजी कराएंगे तो 15 में 8 है, सेकंड कराएंगे तो 8 में 11 है। इस टूर्नामेंट में अभी तक के इस टीम के सबसे बढ़िया गेंदबाज रहे और रबाडा को अभी के लिए मिस नहीं कर पाएंगे रिसेंट फॉर्म की वजह से। हालांकि पुराना रिकॉर्ड इतना बेहतर नहीं है, लेकिन लेकर चलेंगे। अब अफगानिस्तान की तरफ अगर देखें तो ऐसे कौन कौन से प्लेयर हैं जो स्ट्रगल करके, सॉरी जो प्रेशर में स्कोर करके देंगे, वहां जरा देख लेते हैं। पहले दोस्तों यहाँ पे गुरबाज और जादरान है, अजमतुल्लाह उमरज़ई नंबर तीन, करीम जन्नत नंबर चार या फिर पॉसिबल है नंबर छह खेलते हुए आपको नजर आएंगे। गेंदबाजी होगी, पहला ओवर आएगा फजल हक फारूकी का, दूसरा आएगा नवीन उल हक का, फिर फजल हक, फिर नवीन उल हक, ये आपको चार ओवर देखने मिल जाएंगे। इसके बाद एक ओवर आपको नबी का देखने मिल सकता है, एक ओवर आपको ओमरज़ई का देखने मिल जाएगा। डेथ ओवर में गेंदबाजी होगी नवीन उल हक से, फजल हक से और गुलबदीन नईब के द्वारा। एक ओवर आपको राशिद खान का देखने मिलेगा डेथ ओवर के अंदर। इस तरीके से इनके पूरे 20 ओवर आपको कंप्लीट देखने मिल जाएंगे।
अब यहाँ पे सबसे पहले अगर हम वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो आपको देखने मिलेगा नईब ने इस मैदान पे पहले 49 किया है और फजल हक फारूकी ने निकाला है तीन विकेट। इसके अलावा नवीन उल हक ने भी इसी मैदान पर दो विकेट पहले निकाल चुके हैं। अब गुरबाज जो पहला नाम है और जो स्ट्रगल, जो प्रेशर झेल सकता है, ये भी पहला नाम है। गुरबाज एकमात्र ऐसे प्लेयर इस टीम के अंदर जो बल्लेबाजी में प्रेशर हैंडल करके आपको स्कोर करके दे सकता है। 27 इनिंग 28 का बैटिंग एवरेज है, पहले बैटिंग करते हुए 450 और 100 कर चुका है। फास्ट बॉलिंग इनको बहुत दिक्कत देती है। नवासी गेंदें मतलब लगभग लगभग 15 ओवर में सात बार आउट हो चुके हैं, जिसमें एनरिक नॉर्किया और कगिसो रबाडा यहां पर मौजूद हैं जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं। फिर है इब्राहिम जादरान। इब्राहिम जादरान दोस्तों ये खिलाड़ी ऐसा है, ये प्रेशर तो हैंडल कर लेगा, लेकिन दिक्कत क्या करेगा कि 15 गेंद में 10 रन, 20 गेंद में 16 रन, 30 गेंद में आपको 24 रन ऐसा स्कोर करके देगा। तो ये टीम के लिए घातक होगा। तो पॉसिबल है कि आपके लिए भी मुश्किलें बढ़ाएगा, क्योंकि फिर जब ये स्कोर करने निकलेंगे तो वहां पे अपना विकेट फेंक जाएंगे। तो हाल फिलहाल की स्थिति में ये खिलाड़ी आपके लिए उतना बेहतर नहीं रहेगा। अगर आप इनके स्कोर की बात करेंगे तो इन्होंने बड़े स्कोर किए हैं 70, 44, 38 और इक्यावन के। चूंकि पर ये मेरी टीम में इस मैच के लिए नहीं रहेंगे, पहले बैटिंग करते हुए 450 है। ये वो हाईली सिलेक्टेड प्लेयर हो सकते हैं जिनके फेल होने के चांसेस ज्यादा हैं और फास्ट बॉलिंग इनको खा जाती है। एनरिक नॉर्किया और रबाडा यहां पर मौजूद है। दोस्तों जो अगला नाम यहां पर आता है वो है अजमतुल्लाह ओमारजई का। ओमारजई पिछले कुछ मैचेस में लगातार फ्लॉप चले, खिलाड़ी बहुत अच्छे हैं लेकिन उस लेवल का परफॉर्मेंस आया नहीं है। अब यहाँ पे हो क्या रहा है कि जब गुलबदीन नईब अब गेंदबाजी कर रहे हैं और वो विकेट निकाल रहे हैं तो गुलबदीन नईब के ओवर आ जाएंगे और ओमारजई के ओवर कम हो जाएंगे, ये हम देख रहे हैं। तो ओमारजई के लिए बमुश्किल एक ओवर आप देख पाओगे। हालांकि इनके पास में विकेट्स हैं तेईस इनिंग में बाईस और पहले गेंदबाजी करते हुए इन्होंने तेरह विकेट निकाले हैं। चूंकि बल्लेबाजी की बात करेंगे तो विकेट फेंक के गए हैं अभी तक, तो यहाँ पे मैं बल्लेबाजी से कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ इनसे मैं। और राइट आर्म मीडियम के सामने batting average 11, left arm medium के सामने बैटिंग एवरेज 13 और लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलिंग के सामने दिक्कत है। तो यहाँ पे मार्को येंसन एकमात्र ऐसा गेंदबाज जो इनको नई गेंद के साथ में खा जाएगा। इसके बाद में नंबर चार पे गुलबदीन नईब आपको मिलते हैं, जिनका 22 इनिंग में 28 का बैटिंग एवरेज है। दोनों इनिंग में एक एक पचास किया है। और अभी के लिए दोस्तों जिस तरह का इनका लक चल रहा है और जिस तरह का परफॉर्मेंस ये फील्डिंग पे एक्टिंग के द्वारा भी दिखा रहे हैं वो देखने लायक है। तो कुल मिला के गुलबदीन नईब को रखा जा सकता है, इस खिलाड़ी को आप पिक कर सकते हो। अब ये ऑप्शन रहेगा आपके लिए ऑलराउंडर सेक्शन में, या तो आप मार्करम को पटक लो या फिर आप पटक लो गुलबदीन नईब को, इन दोनों में से किसी एक को लेना है तो ये आप डिसाइड कर सकते हैं। बाकी फास्ट बॉलिंग और राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने इनको दिक्कतें रही हैं। बारह इनिंग में सोलह विकेट निकाले हैं, आप क्लियर देख सकते हैं कि विकेट लेकिन जो लक है वो इनके पास मौजूद है। और Anrich Nortje, Kagiso Rabada, Aiden Markram इस तरह की गेंदबाज हैं जो कि इनको परेशानी दे सकते हैं। इसके बाद अगला नाम है मोहम्मद नबी का। नबी के पास में एक विकेट एक्सपेक्टेड रहता है और चूंकि लेफ्ट हैंड बैट्समैन ज़्यादा है नहीं तो गेंदबाजी उतनी मिल नहीं पाएगी। एकमात्र डेविड मिलर रहेंगे, उनके सामने कुछ ओवर डाल सकते हैं। और रही बात दोस्तों, और क्विंटन डिकॉक के सामने भी एक आध एक ओवर देखने मिल जाएगा। साउथ अफ्रीका के सामने पहले दो मैच खेलकर ग्यारह रन बनाए हैं।
2023 से 24 में बैटिंग एवरेज 30 का है और पहले बैटिंग करते हुए 250 है। गेंदबाजी में उतनी अभी धार नहीं है तो आपको ज़्यादा कुछ खास देखने मिलेगा नहीं। अगर बल्लेबाज अपनी तरफ से विकेट फेंक कर दे दे तो एक अलग बात है। लेफ्ट आर्म मीडियम इनको परेशान करता है, मार्को येंसन है ज़रूर, लेकिन जिस नंबर पर ये बैटिंग करने आते हैं वहाँ इनका आमना सामना होगा नहीं। इसके बाद करीम जन्नत है, इनको ध्यान भी मत दो दोस्तों। अभी तक मैंने इनको सिर्फ एक बार परफॉर्मेंस करते हुए देखा है, आज तक मैंने इनको ऐसा स्कोर करते नहीं देखा कि आप इनको देख के कहो कि हाँ ये टीम में पटक लो। तो मैं वो एक बार हारना पसंद करूंगा वो दस बार जीतने के लिए, तो इसलिए मैं इस खिलाड़ी को टीम में रखता ही नहीं हूँ। तो ये खिलाड़ी आपके ज़्यादा काम है नहीं, सिर्फ विकेट देकर जाएगा और ऑर्थोडॉक्स और राइट आर्म फास्ट बॉलिंग इनको परेशान करती है। इसके बाद एन खारोते है, सेम सिचुएशन है, नया लड़का है, उतनी कुछ खास दिखाया नहीं, गेंदबाजी कर लेता है लेकिन हाल फिलहाल की स्थिति में ये ज़्यादा गेंदबाजी मिल भी नहीं रही, पिछले मैच में तो मौका भी नहीं मिल पाया था। इसके बाद है राशिद खान, ये इंपॉर्टेंट पिक है और नॉर्मल सी बात है कि कैप्टन वाइस कैप्टनसी की चॉइस भी है। 18 इनिंग में 30 विकेट हैं, ये आपको दिखा देगा कि भाई सेकंड इनिंग में अगर गेंदबाजी कर रहा है तो फिर इससे अच्छा कैप्टनसी की चॉइस नहीं मिल पाएगी। इसके बाद नूर अहमद, नूर अहमद ने उतना कुछ खास किया नहीं है, हालांकि ये खिलाड़ी अच्छा है, तेरह इनिंग में सात विकेट इनके पास हैं और ये परेशान करेगा साउथ अफ्रीका को। नवीन उल हक ने दोस्तों 31 इनिंग में 41 विकेट निकाले हैं। चूंकि डेथ ओवर में गेंदबाजी कर रहे हैं तो डेथ ओवर का गेंदबाज तो आपके लिए ज़रूरी रहता है। अगर पहली इनिंग की गेंदबाजी कर रहे हैं तो, तो बिल्कुल आपको लेके चलना पड़ेगा। सेकंड इनिंग में भी इन्होंने अच्छी गेंदबाजी की है और अंत में नाम है फजल हक फारूकी जो कि टॉप पे चल रहे हैं। दोस्तों आप यहाँ पे देखो पाँच चार नौ तीन बारह बारह चार सोलह विकेट इनके पास हैं और सात दो नौ और नौ चार तेरह विकेट इनके पास है। तो जो दो खिलाड़ी ऐसे हैं जो कि वर्ल्ड कप में टॉप फाइव में चल रहे हैं, तो इनको छोड़ना वैसे भी मुश्किल काम है क्योंकि अभी सबसे अच्छी गेंदबाजी इन्हीं की रही है, तो ये दोनों प्लेयर आपकी टीम में होंगे। अब अगर कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो राशिद, क्लासेन और टिकॉक ये सबसे बेस्ट चॉइस में से है। फिर अगर हम जाएं जीएल की तरफ तो नॉर्किया को ट्राई कर सकते हैं, फजल हक और एडन मार्कराम पे थोड़ी सी नज़र बिठा सकते हैं। टीम कॉम्बिनेशन क्या कहेगा, क्विंटन है, क्लासेन है, गुरबाज है। बैटिंग में सिर्फ मैंने गुरबाज लिया, डेविड मिलर, एडन मार्कराम, कप्तान राशिद खान, नवीन उल हक, रबाडा, ओटनिल बार्टमैन, एनरिक नॉर्किया और फजल हक फारूकी। बार्टमैन पॉसिबल है कि ये मैच खेल लेंगे, इसलिए मैंने बार्टमैन को रखा है। अगर नहीं खेलते हैं तो फिर हम टॉस के बाद Telegram पे आपको अपडेट्स दे देंगे। तो Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, ज्वाइन कर लीजिएगा और ध्यान रखिएगा this game may be habit forming और financially risky, so please play responsibly. मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में एक बार फिर, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय महाकाल।